सभी आंगनबाड़ी बहनों को मेरा नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हम लोग जिस महीने THR करते हैं उस महीने का THR का फॉर्म हम लोग poshan tracker App में कैसे भरेंगे। काफ़ी सारी आंगनबाड़ी बहनों का कमेंट आ रहा है कि सर THR का फॉर्म भरते हैं तो उसमें एरर भूल का मैसेज देखने को मिल रहा है, तो उसको कैसे ठीक करेंगे। तो इस वीडियो में हम इसी बारे में चर्चा करने वाले हैं और इस एरर भूल की समस्या को कैसे ठीक करेंगे इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि THR का फॉर्म भरने के लिए हम लोग सबसे पहले बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप सभी को मालूम होगा कि हम लोग THR किनका किनका करते हैं। जैसे कि इन तीनों कैटेगरी में हम लोग THR का फॉर्म भरते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्तनपान कराने वाली महिलाओं की कैटेगरी ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे किरण कुमारी, इनको हम लोग THR वितरण किए हैं, तो इनकी डिटेल्स हम लोग यहाँ पे भरेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे add growth and nutrition details का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद पोषक हस्तक्षेप का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो THR का फॉर्म यहाँ पे खुल जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग जो बॉक्स दिया है इस बॉक्स पे चेकआउट करते हैं। उसके बाद हम लोग दिनों की संख्या लिख के सबमिट कर देते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम बॉक्स पे चेकआउट करते हैं तो देखिए क्या मैसेज आ रहा है, please get your Aadhaar verify first, error भूल। यानी इस प्रकार की समस्याएं सभी आंगनबाड़ी बहनों के साथ हो रही है। तो इसको हम लोग कैसे ठीक करेंगे, यानी कि सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा कि जितने भी लाभार्थी आपके poshan tracker App में ऐड हैं उन सभी का आधार वेरीफाई सबसे पहले आप लोगों को करना होगा। जैसे कि हमने पिछले काफ़ी वीडियो में बताया है आप सभी को, आप लोग जितना जल्द हो सके सभी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई कर लीजिए, नहीं तो आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये प्रॉब्लम अब आप लोग को देखने को मिल रही होगी। तो देखिए यहाँ पे एरो पे हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि आधार नॉट वेरीफाइड, यानी इनका आधार वेरीफाई नहीं है। और ये जो ग्रीन टिक आउट देख रहे हैं आप लोग, तो इनका आधार वेरीफाई किया जा चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका आधार वेरीफाई हो चुका है। तो इनको हम लोग THR का फॉर्म भरेंगे तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए हम किसी एक लाभार्थी का फॉर्म यहाँ पे भरते हैं जिनका आधार वेरीफाई किया गया है। तो उसके लिए यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद add growth and nutrition details पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप वाले पे क्लिक कर देना है।
आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो THR का जो बॉक्स है इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पे मार लग चुका है इस पर। अब यहाँ पे आपको दिनों की संख्या लिखना है, कितने दिनों के लिए हम लोग उस लाभार्थी को THR देते हैं, जैसे कि 25 दिनों के लिए देते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो भी वो लाभार्थी सेवा प्राप्त कर रही है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और सबमिट कर देंगे। आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो देखिए यहाँ भी आपको एरर भूल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यानी कि अभी इस लाभार्थी का जो 25 दिनों के लिए THR का फॉर्म भरा गया है वो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी इसमें काफ़ी समय बाकी है। जैसे कि फरवरी महीने में इनका THR हुआ था, फरवरी लास्ट महीने में। तो आप लोग जब तक इसका 25 दिन पूरा नहीं होगा तब तक यहाँ पे जिनका आधार वेरीफाई हुआ है उनका जो THR का फॉर्म है वो सबमिट नहीं होगा। तो इस प्रकार से 25 दिनों का जो टाइम है वो पूरा हो जाएगा, तो उसके बाद यहाँ पे आप लोग सबमिट करेंगे तो यहाँ पे आपको ये एरर भूल का ऑप्शन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। तो जितना जल्द हो सके आप सभी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई कर लीजिए, नहीं तो आप लोगों के साथ अभी और भी प्रॉब्लम आ सकती है। आधार वेरीफाई कैसे करना है इसके लिए हमने पिछले वीडियो में जानकारी दे दिया है, आप लोग वहां से जाके हमारे वीडियो को देख सकते हैं। और एक समस्या अभी आप लोग को ये देखने को मिल रही होगी, जैसे कि हम लोग छः महीने से तीन साल वाले बच्चों की जो कैटेगरी है इसमें भी हम लोग THR करते हैं। और जैसे कि हम यहाँ पे एक बच्चे का THR का फॉर्म भर के देखते हैं, देखिए उसमें भी क्या दिखा रहा है। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, add growth and nutrition details पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे is the child on solid food, तो वहाँ पे क्लिक करेंगे, यानी इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो फिर से यहाँ पे एरर भूल का मैसेज दिखा रहा है। इस कैटेगरी में भी यहाँ पे बता रहा है कि सभी बच्चों का जो है आधार वेरीफाई कर लीजिए, तभी यहाँ पे THR का फॉर्म भर पाएंगे। तो लगभग लगभग सभी बच्चों का आधार कार्ड नहीं बना होगा, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम आएगी कि ये जो बच्चों का THR का फॉर्म है वो हम लोग नहीं भर सकते हैं। तो इसके लिए भी कोई नया अपडेट आना चाहिए जिससे कि जो छः महीने से तीन साल वाले बच्चे हैं उनका THR का फॉर्म हम लोग ईज़िली भर सकें। तो देख सकते हैं इस प्रकार की समस्या आप लोगों के साथ अभी हो रही है। नेक्स्ट अपडेट आने तक कोई इसमें कोई बदलाव किया जाता है तो इसके बारे में हम आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को कैसा लगा, पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो भी कर लीजिएगा और इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।